कैसा रहा, सबसे पहले आपको जल्दी से वो बता देते हैं। तो आइए आपको दिखाते हैं कि क्या रही पीएम मोदी की केदार भक्ति। सुबह 8 बजे केदारनाथ धाम पहुंचे पीएम नरेंद्र मोदी। 8:30 बजे से लेकर 9 बजे तक बाबा केदार की पूजा की, नंदी भगवान को हाथ जोड़कर मंदिर की परिक्रमा की, भीमशिला जाकर नमन किया, आदि गुरु शंकराचार्य के समाधि स्थल पर साधना की, आदि गुरु शंकराचार्य के समाधि स्थल का अनावरण किया, मंदिर परिसर में से देशवासियों को संबोधित भी किया। नरेंद्र मोदी 2014 में प्रधानमंत्री बने थे और 2017 में उन्होंने पहली बार बतौर प्रधानमंत्री बाबा केदार की पूजा की थी। अब तक वो कब कब केदार धाम जा चुके हैं वो भी जल्दी से आपको दिखा देते हैं। जी हाँ, पीएम मोदी की केदार भक्ति पहली बार 3 मई 2017 को कपाट खुल करने के बाद उन्होंने दर्शन किए। दूसरी बार 20 अक्टूबर 2017 को कपाट बंद होने से पहले पूजा की। 7 नवंबर 2018 को दिवाली के दिन पूजा अर्चना की। 18 मई 2019 को लोकसभा चुनाव के बाद बाबा केदार के दर्शन के लिए पहुंचे। आज पांचवीं बार बाबा केदार की शरण में पहुंचे थे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। पीएम मोदी के इस दौरे पर congress को ऐतराज क्यों है, यह भी जल्दी से आपको बता देते हैं और समझा देते हैं कि क्यों congress सवाल उठा रही है। केदारनाथ धाम के गर्भगृह में पूजा का लाइव प्रसारण हुआ। congress ने परंपराओं का अपमान बताया। congress ने इसे धार्मिक यात्रा की जगह राजनीतिक यात्रा बताया। देवस्थानम की राजनीति ना करने की परंपरा टूटी। हरीश रावत, आपदा राहत के लिए आर्थिक पैकेज की घोषणा नहीं हुई। पीएम ने देवस्थानम बोर्ड को लेकर कुछ नहीं कहा। विरोध में congress ने हर जिले के शिवालय में जलाभिषेक किया। तो ये तमाम बातें। इस वक्त केदारनाथ में पीएम मोदी के ड्रीम प्रोजेक्ट पर काम चल रहा है। क्या है वो ड्रीम प्रोजेक्ट, जल्दी से आपको वो भी दिखा देते हैं। जी, 2013 की आपदा के बाद युद्ध स्तर पर काम हुए। पुनर्निर्माण का पहला चरण पूरा हो चुका है। अब दूसरे चरण पर तेजी से काम जारी है। आदि गुरु शंकराचार्य समाधि का पुनर्निर्माण हुआ। आदि गुरु शंकराचार्य की विशाल मूर्ति भी तैयार हुई। तीर्थ पुरोहित आवास और घाटों के निर्माण हुए। तीर्थ यात्रियों के खाने और ठहरने की व्यवस्था में सुधार हुआ। 2017 में पीएम ने 5 प्रमुख परियोजनाओं की आधारशिला रखी और 2019 में शंकराचार्य की समाधि और मूर्ति पर काम शुरू हुआ था। लगातार वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए प्रधानमंत्री इस पूरे निर्माण कार्य की समीक्षा करते रहते हैं। करीब 400 करोड़ से ज्यादा की योजनाओं पर काम जारी है, जो कि उत्तराखंड में अब तक सबसे ज्यादा इस तरह की योजनाएं हैं। यानी प्रधानमंत्री विशेष रूप से दिलचस्पी दिखाते हैं इन तमाम परियोजनाओं में। बहरहाल ये तो बात हुई प्रधानमंत्री की केदार भक्ति। अब बढ़ते आगे और अब बात उत्तर प्रदेश की सियासत की।